जय हिंद दोस्तों, हम computer का अध्याय नंबर कौन सा पढ़ रहे थे? हम चैप्टर नंबर या अध्याय नंबर हम नाइन के बारे में पढ़ रहे थे, प्रोग्रामिंग अवधारणाएँ। ठीक है, तो कल हमारा ये कंप्लीट नहीं हो पाया था, इसलिए आज की वीडियो में हम उससे आगे के टॉपिक पढ़ेंगे और इस वीडियो में आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। हम प्रोग्रामिंग डॉक्यूमेंटेशन तक पढ़ चुके थे, ठीक है, मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूँ जहाँ हमने ख़त्म किया था। समझ में आ गई? हम उसी चैप्टर को उससे आगे से स्टार्ट कर रहे हैं। कल थोड़ा सा हमने इसको आ, रह गया था हमारा चैप्टर, हम उससे आगे पढ़ रहे हैं। वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा, जल्दी से सभी दोस्तों को जोड़ लीजिए लाइक शेयर करके। देखिए, जैसे ही क्लास स्टार्ट होती है तो सबसे पहला काम आपका है वीडियो को लाइक करना और शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को जोड़ना। ठीक है, जितने ज़्यादा विद्यार्थी को आप जोड़ेंगे उतना आपको भी मज़ा आएगा पढ़ने में और हम भी मज़ा आएगा पढ़ाने में। ठीक है, बाकी यदि आपने पहली पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट बनी है, देख लेना। रीजनिंग की क्लास भी स्टार्ट हो गई है, दोपहर तीन बजे रीजनिंग की लाइव क्लास आती, एक क्लास कल हो गई है, उसे नहीं देखा तो आप उसको देख लीजिए। आज दूसरी क्लास आएगी तो स्टार्टिंग से देखते हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आती है। बहुत ही शानदार रीजनिंग क्लास चल रही है और computer की क्लास तो ऑलरेडी चल रही है, है ना। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कवर कर रहा हूँ तो आपका जल्दी computer भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर आगे हम अगला विषय पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करें। हम कहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे अब? भाषा अनुवादक। आज की हेडिंग होगी हमारी भाषा अनुवादक, पहली हेडिंग। चैप्टर नंबर नाइन ही, जैसे आपने थंबनेल पे देखा। ठीक है, चलिए हम सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं सब कुछ। हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे भाषा अनुवादक। भाषा अनुवादक यानी कि ट्रांसलेटर होता है। जैसे आपने गूगल पे ट्रांसलेट करते हैं ना, कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती, गूगल पे डालते हैं और उस चीज़ का ट्रांसलेट हो जाता है, इंग्लिश से हिंदी, हिंदी से इंग्लिश। लेकिन computer की एक अपनी अलग भाषाएँ होती हैं। computer हमने पढ़ा था कि मशीनी भाषाओं को समझ पाता है, तो हम किसी भी भाषा में अन्य भाषा में प्रोग्राम लिखते हैं, जैसे कि हम जा सी प्लस प्लस में लिखते हैं, फोरट्रान भाषा पढ़ी है हमने, जावा पढ़ी है, तो इनमें क्या होता है हमारा computer नहीं समझ पाता। तो भाषा में हम प्रोग्राम तो लिख पाते हैं ताकि इजी रहे, जो हाई लेवल लैंग्वेज पढ़ी थी हमने। लेकिन भाषा अनुवादक के माध्यम से क्या होता है, हम उन प्रोग्रामों को ट्रांसलेट कर लेते हैं और उसको मशीनी भाषा में बदल देते हैं, जिससे हमारा computer आसानी से समझ पाता है। तो वही लैंग्वेज अनुवादक है। अब हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर ऐसे प्रोग्राम हैं जो विभिन्न प्रोग्रामिंग में लिखे गए प्रोग्राम का अनुवाद computer की मशीनी भाषा में करते हैं। बात समझ आई? यानी कि लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होते हैं, एक प्रोग्राम होते हैं जो विभिन्न यानी कई अलग अलग भाषाओं में लिखे प्रोग्रामों का अनुवाद यानी कि ट्रांसलेट किसमें करते हैं, मशीनी भाषा में। बात समझ में आ गई? यह अनुवाद कराना इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि computer केवल मशीनी भाषा में लिखे प्रोग्राम का ही क्रियान्वयन यानी एग्जीक्यूशन करता है। बात समझ आई? computer हमारा केवल मशीनी भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का ही एग्जीक्यूशन करता है, इसलिए आवश्यक हो जाता है। किसी भी भाषा में आप प्रोग्राम लिखिए, लेकिन उसको ट्रांसलेट ट्रांसलेटर के माध्यम से मशीनी भाषा में करना आवश्यक होता है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं ट्रांसलेटर, यहाँ से प्रश्न बहुत पूछा जाता है।
वीडियो की क्वालिटी आपको कम लग रही है तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लेना, ठीक है। डेटा बचाने के चक्कर मत रहिए, नहीं अनावश्यक आप फालतू वीडियोस देखकर अपना टाइम ख़राब करेंगे। कुछ कंट्रोल करना पड़ेगा। देखिए जो सेल्फ कंट्रोल कर जाता है वो सक्सेस भी हो जाता है। तो अच्छी चीज़ में एफर्ट डालिएगा, है ना, और समय ख़राब करने से बचिएगा। भाषा अनुवादक को मुख्य तीन श्रेणियों में बांटा गया। जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर हैं इनको कितनी श्रेणियों में बांटा गया? तीन श्रेणियों में इनको बांटा गया, ठीक है। कौन कौन सी तीन श्रेणी होंगी? पहला है असेंबलर, नाम याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, असेंबलर। दूसरा कंपाइलर और तीसरा इंटरप्रेटर। ये तीन ट्रांसलेटर हैं। असेंबलर हो गया एक, दूसरा हो गया कंपाइलर और तीसरा हो गया इंटरप्रेटर। नाम याद रहेंगे। सबसे पहले हम असेम असेंबलर के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? असेंबलर के बारे में। ये क्या है? असेंबलर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो असेंबली भाषा में लिखे किसी प्रोग्राम को पढ़ता है और उसका अनुवाद मशीनी भाषा में कर देता है, ठीक है। असेंबलर क्या होता है? देखिए असेंबलर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो असेंबली भाषा में, हमने पढ़ा है ना असेंबली भाषा, असेंबली भाषा में प्रोग्राम लिखे होते हैं, उसको पढ़ता है और उसका अनुवाद यानी कि ट्रांसलेट किसमें करता है? मशीनी भाषा में। असेंबली भाषा में कोई प्रोग्राम लिखा है और असेंबलर उसमें लगा है, प्रोग्राम होता है, तो ये क्या करता है, उसको ट्रांसलेट करके मशीनी भाषा में बदल देता है। असेंबली भाषा के प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है। अब एक प्रश्न यहाँ से बनता है कि असेंबली भाषा के प्रोग्राम को क्या कहा जाता है, तो आप बताएंगे असेंबली भाषा के प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है। याद रखना, हम इसके लास्ट में एमसीक्यूज भी पढ़ेंगे वीडियो के अंत में, तो वहाँ भी ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। बाकी परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। असेंबली भाषा के प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है। इसका मशीनी भाषा में अनुवाद करने के, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसका मशीनी भाषा के अनुवाद करने के बाद जो प्रोग्राम प्राप्त होता है उसे ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कहा जाता है, ठीक है। देखिए मशीनी भाषा में इसका जो सोर्स प्रोग्राम, ठीक है, हमने पढ़ लिया कि असेंबली भाषा के प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है। और जब इसे हम मशीनी भाषा में अनुवाद करते हैं तो जो प्रोग्राम प्राप्त होता है, ठीक है, मशीनी भाषा में हम इसको ट्रांसलेट करते हैं तो जो प्रोग्राम प्राप्त होता है उसे ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कहा जाता है। बात समझ आई? देखिए असेंबली भाषा के प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है असेंबली भाषा के प्रोग्राम। और ट्रांसलेटर, जैसे कि असेंबलर के माध्यम से उसको ट्रांसलेट कर दिया और जो हमें परिणाम प्राप्त हुआ उसे ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कहा जाता है, ठीक है। बात समझ आ गई। असेंबलर का काम सिर्फ इतना है, असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को किस में बदलना है? मशीनी भाषा में। असेंबली भाषा में computer हमारा नहीं समझता, computer हमारा सिर्फ मशीनी भाषा को समझता है। तो असेंबलर नाम से ही क्लियर है, असेंबलर। असेंबलर का काम क्या होगा?
असेंबली भाषा, ठीक है, असेंबलर से सीधा याद रखा, असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करना, इतना याद रखिए, यहाँ से प्रश्न बनता है। दूसरा आता है हमारा ट्रांसलेटर कंपाइलर। अब इसकी अलग प्रॉपर्टी हो गई, इसको समझिए। कंपाइलर का क्या काम है, देखिए कंपाइलर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो किसी प्रोग्रामर द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्राम भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का अनुवाद मशीनी भाषा में करता है। बात समझ आई? कंपाइलर का काम है कि देखिए, कंपाइलर एक अपने आप में एक प्रोग्राम है। कैसा प्रोग्राम है? जो प्रोग्रामर जो होते हैं हाई लेवल लैंग्वेज में, जो भाषा में जो सोर्स प्रोग्राम लिखते हैं, ठीक है, यानी कि हाई लेवल लैंग्वेज में जो प्रोग्राम लिखते हैं हाई लेवल, जैसे Fortran, C plus plus, Java, है ना, कोबोल, इस तरह की जो हाई लेवल लैंग्वेज हैं, इनको computer नहीं समझ पाएगा, तो इसको ट्रांसलेट करना पड़ेगा। तो इन भाषाओं को ट्रांसलेट किसके माध्यम से किया जाएगा? कंपाइलर के माध्यम से। तो कंपाइलर इनको मशीनी भाषा में बदल देगा, जिससे हमारा computer उसको आसानी से समझ पाएगा। कंपाइलर सोर्स प्रोग्राम के प्रत्येक कथन या निर्देश का अनुवाद करके उसे मशीनी भाषा के निर्देशों में बदलता है। यहाँ से बात समझना, कंपाइलर जो है सोर्स प्रोग्राम यानी जिसमें प्रोग्राम लिखा है उसको ट्रांसलेट करना है ना, सोर्स प्रोग्राम के प्रत्येक कथन या निर्देश का अनुवाद करके उसे किसमें बदलता है? मशीनी भाषा के निर्देशों में बदल देता है। प्रत्येक उच्च स्तरीय भाषा के लिए एक अलग कंपाइलर की आवश्यकता होती है। देखिए, हर एक अलग अलग जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसके लिए अलग अलग कंपाइलर की आवश्यकता होती है, यानी कि सभी हाई लेवल लैंग्वेज के लिए एक ही कंपाइलर हमारा काम नहीं कर सकता, है ना। तो क्या करना पड़ेगा, जैसे कि मान के चलिए कोई कोबोल भाषा है तो हाई लेवल लैंग्वेज है, इसको मशीनी भाषा में बदलना है तो एक अन्य कंपाइलर की आवश्यकता होगी जो कोबोल को मशीनी भाषा में बदल दे। और फोरट्रेन भाषा है तो उसको अनुमानी मशीनी भाषा में बदलना है तो उसके लिए अलग कंपाइलर की आवश्यकता होगी। कंपाइलर मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको ध्यान रखना है ना। यह एक बार में पूरे प्रोग्राम का अनुवाद करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। कंपाइलर जो होता है एक ही बार में पूरे प्रोग्राम का अनुवाद यानी ट्रांसलेट करता है। एक ही बार जो पूरा प्रोग्राम है इसका अनुवाद सीधे किसमें कर देगा, मशीनी भाषा में कर देगा एक साथ इस पूरे प्रोग्राम का अनुवाद। मेन पॉइंट है यहाँ पे है, एक बार में पूरे प्रोग्राम का अनुवाद करता है। बात समझ आ गई। तो कंपाइलर को हम मोटा मोटा जाने तो क्या है, एक ट्रांसलेटर है। कैसा ट्रांसलेटर है, जो हाई लेवल लैंग्वेज में जो प्रोग्राम लिखे जाते हैं उसको मशीनी भाषा में बदलने का कार्य करता है। और सबसे इसका मेन क्या है कि अलग अलग हाई लेवल लैंग्वेज के लिए अलग अलग कंपाइलर की आवश्यकता पड़ती है और एक बार में पूरे प्रोग्राम का अनुवाद कर देता है। बात समझ आ गई, एक ही बार में पूरे प्रोग्राम का ये अनुवाद कर देता है कंपाइलर, याद रखना, ठीक है। अब इंटरप्रेटर, ये भी क्या है, ट्रांसलेटर है, ठीक है। पहला असेंबलर ट्रांसलेटर पढ़ा, दूसरा कंपाइलर, तीसरा इंटरप्रेटर। इनसे प्रश्न बहुत ज़्यादा आते हैं, मैं बहुत डीपली आपको computer पढ़ा रहा हूँ। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट्स भी करते हैं और कुछ कमेंट्स नहीं करते हैं। तो मैं उन कुछ विद्यार्थियों को कहना चाहूँगा कि आप भी इंगेज होइए, लाइक शेयर कमेंट्स करके जुड़िएगा। जब तक आप खुद से भी एफर्ट नहीं लगाएंगे तब तक आप भी कहीं ना कहीं कुछ चीज़ सीखने से रह जाएंगे। तो अपना एफर्ट भी लगाइए और थोड़ा सा आपका लाइक शेयर होना ही चाहिए। जल्दी सभी लाइक कर दीजिए जितने विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं। फिर मैं आपको फिर से दोहराता हूँ कि हम असेंबलर पढ़ चुके हैं, असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर रहा है। कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को आ, मशीनी भाषा में कंपाइल कर आ, आ, ट्रांसलेट कर रहा है और एक ही बार में पूरे प्रोग्राम को ट्रांसलेट करता है कंपाइलर। ठीक है, अब इंटरप्रेटर की बात करते हैं। ध्यान से सुनते हैं ना, आपके सारे प्रश्न ही क्लियर हो जाते हैं। इंटरप्रेटर क्या करता है? यह किसी प्रोग्रामर द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्राम भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का अनुवाद मशीनी भाषा में करता है। इंटरप्रेटर का भी वही काम है कि जो हाई लेवल लैंग्वेज है इसका जो सोर्स प्रोग्राम है इसका अनुवाद या ट्रांसलेट किसमें करता है? मशीनी भाषा में। परंतु इसमें डिफरेंस क्या है? यह एक बार में सोर्स प्रोग्राम के केवल एक कथन या मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। ठीक है, इसमें डिफरेंस यही है, इंटरप्रेटर यानी कि सोर्स जो प्रोग्राम है जिसको ट्रांसलेट किया जाना है उसके एक कथन को मशीनी भाषा में अनुवाद या ट्रांसलेट करता है, उनका एग्जीक्यूशन कराता है और इनका क्रियान्वयन हो जाने के बाद ही वह सोर्स प्रोग्राम के अगले कथन या मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। सिंपल इतना है कि जो कंपाइलर है वो एक साथ पूरे सोर्स प्रोग्राम को सीधा किसी मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन इंटरप्रेटर भी ट्रांसलेट तो करता है हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी भाषा में, लेकिन क्या करता है एक कथन को आ, पहले एक कथन को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करेगा, जब इसका एग्जीक्यूशन हो जाएगा, क्रियान्वयन हो जाएगा, इसके बाद ही दूसरे कथन को ये ट्रांसलेट करेगा। तो कुल मिलाकर इसकी देखिए स्पीड भी स्लो होती है इंटरप्रेटर की, समझ में आ रहा है, क्योंकि एक एक कथन को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट कर रहा है, और जबकि कंपाइलर में क्या हो रहा है, एक साथ सीधा ट्रांसलेट किया जा रहा है। तो तीनों ट्रांसलेटर के बारे में मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ठीक है, इस वीडियो के लास्ट में एमसीक्यूज पढ़ने वाले हैं, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। और अन्य वीडियो आपको प्लेलिस्ट में जाकर चेक करना चाहिए, बहुत सारे विद्यार्थी को नहीं मिलती है, तो या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, आपको समझ में नहीं आता क्या होता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स, किसी से भी पूछ लीजिए जो यूट्यूब पर थोड़ा बहुत पढ़ा है या जानता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको बता देगा। यहाँ पे साइड में आप वीडियो को क्लिक करेंगे तो नीचे आपको बहुत सारा टेक्स्ट लिखा दिखता है, उसमें ही आपको लिंक मिल जाएंगी, सारी डिटेल मिल जाएगी, और वीडियो आप चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। अब लैंग्वेज की पीढ़ियाँ भी होती हैं, जैसे हमने computer की पीढ़ियाँ पढ़ी थी, first generation, second generation, third generation, ऐसे ही लैंग्वेज की भी क्या होती हैं, पीढ़ियाँ होती हैं। ठीक है, तो प्रोग्राम की भाषाओं को हम पांच पीढ़ियों में बांट के अभी पढ़ने वाले हैं। इससे पहले थोड़ा सा मैं पानी ले लेता हूँ, आप भी पानी पी लीजिए, रिलैक्स कर लीजिए और वीडियो को तब तक लाइक शेयर कर दीजिए। ठीक है, देखिए कंटिन्यू बोलना बहुत मुश्किल भरा काम होता है ना। चलिए, इस तरीके से पढ़ाना कठिन भी होता है क्योंकि लगातार बोलना पड़ता है, और जब कोई डिजिटल बोर्ड और ऑफलाइन में पढ़ाते हैं तो बीच में गैप मिल जाता है ना। लैंग्वेज की पीढ़ियाँ, प्रोग्राम की भाषाओं की हम निम्न पांच पीढ़ियाँ हैं। प्रोग्राम की भाषा में कितनी पीढ़ियाँ हैं? निम्न पांच पीढ़ियाँ हैं। प्रथम पीढ़ी की भाषा या फर्स्ट जनरेशन निम्न स्तरीय भाषा होती है। इसको पीढ़ी मार्क पढ़ रहा है। फर्स्ट जनरेशन की जो पीढ़ी थी भाषा की, वो फर्स्ट क्या थी? जनरेशन लैंग्वेज, ठीक है। निम्न स्तरीय भाषा थी, यानी कि low level, low level language, ठीक है। तो low level language first generation की भाषा थी, इसमें हमने पढ़ा था मशीनी भाषा थी, ठीक है। तो इसमें कौन सी आ जाएगी? लो लेवल लैंग्वेज में मशीनी भाषा। दूसरी पीढ़ी की भाषा करते हैं सेकंड जनरेशन, इसमें इसमें भी निम्न स्तरीय भाषा थी जो कि असेंबली भाषा में से मिलकर बनी थी। देखिए इसमें जीरो वन का उपयोग किया जाता था, जिसमें प्रोग्राम लिखना थोड़ा कठिन होता था, लेकिन कुछ न्यू न्यूमोनिक्स यानी कुछ अल्फ़ाबेट्स और जो मैथमेटिक्स के सिंबल होते हैं उनका यूज़ करके असेंबली भाषा में प्रोग्राम लिखे जाने लगे थे, जिससे थोड़ा सा आसान हो गया था, ठीक है। तो असेंबली भाषा सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज होगी, ये भी कैसी है? निम्न स्तरीय भाषा, ठीक है। इतना पॉइंट याद रखना, आपका काम चल जाएगा। तीसरी पीढ़ी की बात करें, तीसरी पीढ़ी भाषा उच्च स्तरीय भाषा आ गई, यानी थर्ड जनरेशन लैंग्वेज में हाई लेवल लैंग्वेज आ गई, जैसे इसमें सी भाषा आ गई, ठीक है। कौन सी? सी भाषा, हाई लेवल लैंग्वेज। इसके अलावा हम आगे बढ़ें, चौथी पीढ़ी की भाषा यानी फोर्थ फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज का प्रयोग यूज़र के लिए आसान है, नए एप्लीकेशन प्रोग्राम बनाने में सहायता करती है। इस पीढ़ी की भाषा डेटाबेस प्रोग्रामिंग तथा स्क्रिप्टिंग प्रोग्राम में प्रयोग की जाती है, जैसे एस क्यू एल, ओरल आदि, ठीक है। चौथी पीढ़ी की जो भाषा थी वो और यूज़र के लिए आसान हो गई, जिसमें एप्लीकेशन प्रोग्राम बनाना थोड़ा सा सरल हो गया, सहायता करती है नए एप्लीकेशन बनाने में, बहुत आसान बना देती है। इस पीढ़ी की भाषा में डाटाबेस प्रोग्रामिंग और स्क्रिप्टिंग प्रोग्रामिंग में प्रयोग की जाने लगी, ठीक है। बस इतना ही याद रखिए, ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा कुछ डेटा नहीं है, है ना, जितना है उतना ही। और जितना और इसके अलावा हम एम सी क्यू से सारे डाउट क्लियर करेंगे। पांचवी पीढ़ी की भाषा कौन सी थी? First fifth generation language प्रोग्रामिंग भाषा होती है, जिसमें विजुअल टूल्स संग्रहित होते हैं। विजुअल टूल्स यानी कि समझते हैं, जो आपको सामने दिखते हैं टूल्स, है ना, यह प्रोग्राम को डेवलप करने में मदद करती है। इस पीढ़ी की भाषा का सबसे अच्छा उदाहरण विजुअल बेसिक है, ठीक है। विजुअल बेसिक में क्या होता है कि सब कुछ आपको सामने दिखता है ग्राफिक्स के माध्यम से, तो और आसान हो जाता है आपको प्रोग्राम लिखना।
ठीक है, तो हमने इनको पांच पीढ़ियों में बांट के पढ़ लिया। पहली दो पीढ़ी में लो लेवल लैंग्वेज थी, बाकी तीन पीढ़ियों में हाई लेवल लैंग्वेज आ गई, जिसका अलग अलग हमने प्रकार देखा। अब चलिए हम अगली हेडिंग पे जाते हैं, अगले टॉपिक पर चलते हैं, ध्यान से देखिएगा। चलिए एल्गोरिथम। बाकी आप कमेंट्स करके बताना कि आपको ये क्लासेस लग कैसी रही हैं, मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा, ठीक है, बताइए कमेंट्स में। एल्गोरिथम, एल्गोरिथम क्या होती है? आपने बहुत सुना होगा ये एल्गोरिथम यूट्यूब पे, वो एल्गोरिथम पता है, हमने ये कर लिया वो कर लिया। तो एल्गोरिथम मतलब क्या होता है, यानी प्री प्रोसेस्ड रहते हैं, उसमें ऑलरेडी पहले से प्रोग्राम इंस्टॉल कर देते हैं, एक सीक्वेंस में चलते हैं, आदेश को एक सीक्वेंस में चलाते हैं ना। या किसी कार्य को करने के लिए एक विशेष क्रम में लिखे आदेशों का समूह होता है। एक क्रम होता है एल्गोरिथम का, यानी पहले ही प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो ऐसा होगा, फिर ये होगा, ये होगा, ये होगा, ऐसा एक सीक्वेंस होता है। यह आदेश इस प्रकार लिखा जाता है कि कोई यूज़र उसे समझकर उसी क्रम में सही तरीके से क्रियान्वित करता जाए तो कार्य पूरा हो जाता है। अपनी भाषा में प्रोग्राम की गलतियों का प्रतिरूपण तैयार करना एल्गोरिथम कहलाता है। ठीक है, अपनी भाषा में प्रोग्राम की गतिविधियों का जो प्रारूप है वो तैयार करना एल्गोरिथम कहलाता है। ठीक है, यानी कि कोई यूज़र एल्गोरिथम को समझकर कार्य करता है तो एक सीक्वेंस में काम होता है, पहले ये होगा, इसके बाद ये होगा, ये होगा, है ना, इस प्रकार से उसको एल्गोरिथम कहा जाता है। एक सीक्वेंस वे में कार्य होता है, ऐसा नहीं डायरेक्ट आप लास्ट वाले प्रोग्राम पहुंच गए, नहीं, पहले ही करना पड़ेगा ये इस तरीके से ना। तो कुल मिलाकर आप इसको क्या समझेंगे कि किसी कार्य को करने के लिए एक विशेष क्रम में लिखे गए आदेशों का समूह, ठीक है, बस इतना, एक विशेष क्रम में लिखे गए आदेशों का समूह एल्गोरिथम कहलाता है। ठीक है, फ्लो चार्ट, एल्गोरिथम का ही फ्लो चार्ट एक रूप है, बस इसमें डायग्राम की मदद से सारे सीक्वेंस को बता दिया जाता है। ठीक है, देखिएगा यहाँ पे, जैसे यहाँ पे आते हैं फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट क्या होगा? फ्लो चार्ट है एल्गोरिथम के लिखने की ही विधि है, जिसमें एल्गोरिथम के जो आदेश होते हैं, कमांड्स होते हैं, को विशेष प्रकार की आकृतियों में के रूप में दर्शाया जाता है। देखिए फ्लो चार्ट जो है एल्गोरिथम का ही रूप है, लेकिन एल्गोरिथम में क्या होता है, सारे प्रोग्राम में लिखा जाता है। लेकिन फ्लो चार्ट में क्या होता है कि ऐसे प्रोग्रामिंग के जो आकृति है, डायग्राम, इसके माध्यम से एल्गोरिथम की कमांड से आदेशों को दर्शाया जाता है। ठीक है, इसमें हम उन प्रतीकों का प्रयोग करते हैं जो start, input, process, decision, connector, output, गति की दिशा एवं स्टॉप आदि को दर्शाते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत अलग अलग आकृतियां होती हैं तथा उन आकृतियों के अंदर उस कथन को संक्षेप में लिखा जाता है। इसके अंदर अलग अलग आकृति होती हैं और उन आकृतियों के अंदर उस कथन को कैसा संक्षेप में लिखा जाता है।
इन आकृतियों को उनको क्रियान्वयन के क्रम की दिशा में तीर के चिन्ह द्वारा जोड़ा जाता है, है ना। ऐसा एक तीर लगा होता है, यानी कि क्रिया हो रही है आगे, इनपुट आउटपुट प्रोसेस, ऐसे अलग अलग आकृति होती है जो अलग अलग कमांड्स को शो करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। तो सीधी सी बात, एल्गोरिथम का ही एक डायग्राम रूप क्या है, फ्लो चार्ट है, ठीक है। फ्लो चार्ट समझना थोड़ा आसान हो जाता है क्योंकि इसमें डायग्राम होते हैं। एरर, एरर आपने बहुत सुना हो, computer में एरर आ गई। एरर क्या होती है? computer विज्ञान की भाषा में किसी गलती या बग या एरर कहा जाता है। कोई गलती हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है, त्रुटि हो जाती है, उसको एरर कहते हैं, है ना। आपने कुछ प्रोग्राम में गलती कर दी और उसको रन कराया तो एरर लिखी आती है ना, तो वो क्या होती है, टेक्निकल भाषा में, computer भाषा में बग या फिर गलती हो जाती है, उसे एरर कहा जाता है। इसलिए डीबग का अर्थ है गलती को दूर करना। अब यहाँ से एक प्रश्न पूछ लिया जाता है, बग यानी क्या है? गलती। बग यानी उसमें गलती, एरर आ रही है, और बग को ठीक करना, बग को ठीक करना डीबग कहलाता है, ठीक है। यानी त्रुटि को computer में सही करना क्या कहलाएगा? डीबग। यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया कि बग को ठीक करना क्या कहलाता है, computer में की गई हुई त्रुटि को ठीक आ, करना क्या कहलाता है, उसको डीबग कहलाता है उसका अर्थ, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो कमेंट्स करिएगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बढ़ते हैं, हमारे यहाँ पे चैप्टर ही कंप्लीट हो गया। इससे आगे नेक्स्ट चैप्टर हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। हम कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिएगा, आज का प्रश्न देखते हैं यहाँ पे। एंड्रॉयड डेवलपमेंट के लिए आधिकारिक भाषा कौन सी है? कौन सी? जावा, कोबोल, फोर्ट्रेन, एडा। तो एंड्रॉयड जो डेवलप है वो कौन सी आधिकारिक भाषा में डेवलप की गई है? देखिए एंड्रॉयड जो है वो कोबोल भाषा में डेवलप किया गया है, ठीक है। जावा निम्न में से क्या है? उच्च स्तरीय भाषा, जटिल भाषा, हार्ड डिवाइस ड्राइवर, निम्न स्तरीय भाषा, मध्य स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा। तो जावा इनमें से क्या है बताइए कमेंट्स में जल्दी से। जावा हमने पढ़ी हाई लेवल लैंग्वेज, समझ में आ रहा है ना हमने जो कुछ पढ़ा है। अब देखें ऐसे ही प्रश्न परीक्षा में बनेंगे। जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग भाषा को किसने विकसित किया? जो जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग भाषा है इसको किसने विकसित किया? Brendan Eich, William Einthoven, George Eastman, Emil Erlenmeyer. तो जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामों को किसने विकसित किया? तो इसके यहाँ पर देख लीजिए ब्रेडन इच। तो जो कुछ ऐसे फैक्ट वाइज क्वेश्चन रह जाते हैं मैं एमसीक्यूज में उनको शामिल कर लेता हूँ, ठीक है। सिंपल नाम याद रखना है कि जावा स्क्रिप्ट भाषा को किसने विकसित किया? ब्रेडन इच ने किया। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ एमसीक्यूज की ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करिएगा।
किस वर्ष जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग भाषा अस्तित्व में आई? किस वर्ष में आई? मैंने एक चार्ट के माध्यम से आपको बताया था, उन्नीस सौ पंचानवे में जावा स्क्रिप्ट भाषा अस्तित्व में आई। निम्नलिखित में से कौन सी एक computer प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? सी प्लस प्लस भाषा है, Microsoft, C has, basic Java. तो इनमें से हमारा कौन सा होगा? देखिए माइक्रोसॉफ्ट क्या है, एक विंडोज़ है, है ना, एक कंपनी है, लेकिन भाषा नहीं है, तो ये सारी भाषाएं हैं। निम्न में से कौन सी O double F P S OOPS की भाषा नहीं है? ओप्स की भाषा इनमें से कौन सी नहीं है हमें बताना है, तो कमेंट्स में आप बताइएगा। C, C plus plus, JavaScript और सी हैज़। तो ओप्स की भाषा इनमें से कौन सी नहीं है? सी नहीं है। खालिस्तान किसी computer प्रोग्राम के कार्यों का लिखित ब्यौरा है। किसका लिखित ब्यौरा है? यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है, आपको बताना है। देखिए खालिस्तान किसी computer प्रोग्राम के कार्यों का लिखित ब्यौरा, मैंने आपको डॉक्यूमेंटेशन पढ़ाया था कि computer के प्रोग्राम कार्यों का लिखित ब्यौरा या वर्णन क्या कहलाता है, डॉक्यूमेंटेशन। पांचवा होगा, पढ़ा है हमने इसके बारे में। अब यहाँ पे देखिए डीबगिंग की प्रक्रिया है। डीबगिंग क्या होता है इसके बारे में पढ़ा है ना। डीबगिंग सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को रोल आउट करना डीबगिंग, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को मॉडिफाई करना, प्रोग्राम में एरर चेक करना, प्रोग्राम का डिज़ाइन स्ट्रक्चर तैयार नहीं। डीबगिंग यानी कि एरर को ढूंढकर उसको ठीक करना, इसको हम इस प्रकार से करेंगे रोल आउट करना, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियाँ ढूँढने की एक प्रक्रिया है, कंपाइलिंग, टेस्टिंग, रनिंग, डीबगिंग। तो सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटि ढूँढने की एक प्रक्रिया क्या कहलाती है बताइए आप, क्या कहलाएगी? डीबगिंग, ठीक है। असेंबलर का कार्य, असेंबलर का कार्य क्या है? असेंबलर का कार्य हमने पढ़ा अभी, बेसिक भाषा को मशीनी भाषा में बदलना नहीं, उच्च स्तरीय भाषा को असेंबली भाषा में बदलना, यही है। असेंबल नहीं, गलत हो जाएगा, ये तो कंपाइलर काम होता है। असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में बदलना, असेंबलर असेंबली भाषा, ऐसे प्रश्न ऐसे बनते हैं। असेंबलर के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है? असेंबलर के बारे में इनमें से क्या सत्य नहीं है? असेंबली लैंग्वेज के इंस्ट्रक्शन को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है, ठीक बात है। यह सी प्रोग्राम को ट्रांसलेट नहीं करता, यह प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में शामिल होता है, यह एक ट्रांसलेटेड प्रोग्राम है। तो इनमें से कौन सा एक सही नहीं है? देखिए कौन सा सही नहीं है, यह सी प्रोग्राम को ट्रांसलेट नहीं करता, ये भी सही है, सी नहीं करता। यह प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में शामिल होता है, जबकि ये नहीं होता शामिल, सी वाला।
अगला यहाँ पे प्रश्न है हमारा, कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा में लिखे प्रोग्राम को खालिस्तान में ट्रांसलेट करता है। कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा में लिखे प्रोग्राम खालिस्तान में क्या करता है? ट्रांसलेट करता है। तो क्या होगा इसका आंसर? कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है। समझ में आ रहा है ना जो हमने पढ़ा उससे क्वेश्चन कैसे बनते हैं। कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है, जिसे खालिस्तान कहते हैं। कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम को किसमें बदलता है? मशीनी भाषा में, इसको खालिस्तान कहते हैं। किसको क्या, क्या कहते हैं? ट्रांसलेट करता है, जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है, source code, object code, compile code और बीटा कोड। तो कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है, जिसको क्या कहा जाता है? इसको कंपाइल कोड कहा जाता है। खालिस्तान एक बार में पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है। कौन? कंपाइलर। जबकि इंटरप्रेटर क्या करता है? एक कथन को एक बार में ट्रांसलेट करता है। मैंने आपको सभी पॉइंट हाईलाइट करके बताए थे इसलिए कि ऐसे प्रश्न यहाँ से बनते हैं। कंपाइलिंग उत्पन्न करता है त्रुटि रहित प्रोग्राम, प्रोग्राम विशिष्टीकरण, सब रूटीन, एल्गोरिथम, एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम। तो कंपाइलर क्या उत्पन्न करता है? Executable program. कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, देखिए मैं आपको स्पष्ट बताता हूँ कि हमें समझ में नहीं आ रही है, लेकिन हमने इसको बार बार प्रैक्टिस की, ऑब्जेक्ट में देखा है तो समझ में आती। देखिए नाइन्टी नाइन कह लीजिए या नाइन्टी एट परसेंट कह लीजिए, नाइन्टी एट परसेंट तो आपका थ्योरी से कवर हो जाएगा, लेकिन दो परसेंट जो क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो थ्योरी में आपको हो सकता है ना मिले, लेकिन वो एम सी क्यूज़ में आपको डायरेक्ट फैक्ट वाइज मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप एम सी क्यूज़ भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा। ठीक है, बाकी इसके मैं प्रैक्टिस सेट बहुत सारे टेलीग्राम पर डालूंगा, डिस्क्रिप्शन लिंक है तो उसके ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, मैं थोड़ा सा कई दिनों से ज़्यादा व्यस्त हो रहा हूँ, ऑफलाइन में भी मुझे थोड़ा सा व्यस्त हूँ, तो वो इस कारण से डाल नहीं पाया, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ उसको डाल दूँगा, है ना। तो अभी आपके लिए बहुत कुछ यहाँ पे डेटा मिल रहा है। आगे है, यह विशेष प्रोग्राम है जो किसी विशेष भाषा में लिखे स्टेटमेंटों को प्रोसेस करता है और उन्हें मशीनी भाषा या कोड में बदल देता है, जिसे computer का प्रोसेसर इस्तेमाल करता है। तो क्या कहलाएगा? देखिए, विशेष प्रोग्राम है जो किसी विशेष भाषा में लिखे स्टेटमेंट को प्रोसेस करता है और उन्हें मशीनी भाषा या कोड में बदल देता है, जिसे computer प्रोसेसर करता है। कंपाइलर, लोडर, इंस्ट्रक्शन, प्रॉब्लम और कंपाइलर का ही काम है, है ना। विशेष भाषा को स्टेटमेंट को किस मशीनी भाषा में बदलता है। यहाँ तक क्लियर है। चलिए आगे देखिएगा, कंपाइलर, कंपाइलर एक है, क्या है? computer प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर के भाग, एक प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है, उपरोक्त सभी को कंपाइलर क्या कहलाएगा? कंपाइलर computer प्रोग्राम भी कहलाता है, सॉफ्टवेयर का भाग भी है, एक प्रोग्राम है जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है, हमने पढ़ा है, तो उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन होगा।
अब आपसे अच्छे से क्वेश्चन बन रहा हूँ क्योंकि आपने इसकी थ्योरी समझ ली है, है ना। तो इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ क्लासेस ईमानदारी से शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आए। जब कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे तो आप सब कुछ आसानी से बना पाएंगे। कहानी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। खालिस्तान एक समय में एक कथन को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है। तो एक कथन को कौन कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है? हमने पढ़ा था इंटरप्रेटर। समझ आया? देखिए इनसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, कितने सारे क्वेश्चन बनते हैं। सोर्स प्रोग्राम है, सोर्स प्रोग्राम क्या होगा? मशीनी भाषा में लिखना, computer प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलना। तो सोर्स प्रोग्राम यही कहलाया, computer प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलने वाला। computer प्रोग्राम सामान्य रूप से उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे जाते हैं। computer प्रोग्राम जो है सामान्य रूप से किसमें? हाई लेवल प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे जाते हैं। प्रोग्राम के मानव द्वारा रीडेबल वर्जन को क्या कहते हैं? मानव द्वारा जो रीडेबल वर्जन होता है उसको क्या कहा जाता है? रीडेबल वर्जन को सोर्स कोड कहा जाता है, है ना, हमने पढ़ा है रीडेबल वर्जन को सोर्स कोड कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मशीनी भाषा किस पीढ़ी के computer की भाषा है? हमने अभी जनरेशन के बारे में पढ़ा, मशीनी भाषा पहली पीढ़ी की भाषा है। बेसिक computer भाषा किस पीढ़ी की भाषा है? बेसिक, तो बेसिक किस भाषा की, किस पीढ़ी की भाषा है? तो बेसिक हमने पढ़ा है तीसरी पीढ़ी की भाषा है, ठीक है। प्रोग्रामिंग संबंधी समस्या को हल करने के लिए आवश्यक चरणों की क्रमबद्ध ग्राफिक्स प्रस्तुति क्या कहा जाता है? देखिए प्रोग्राम संबंधी जो समस्या है उसको हल करने के लिए आवश्यक चरणों की क्रमबद्ध ग्राफिक प्रस्तुति, ग्राफिक प्रस्तुति क्या कहा जाता है? इसके बारे में हमने पढ़ा है कि ग्राफिक्स प्रस्तुति को क्या कहा जाता है? फ्लो चार्ट कहा जाता है। यहाँ पे देखिएगा क्या कहा जाता है? प्रोग्राम फ्लो चार्ट, ठीक है, समझ में आ गया। प्रोग्राम क्या कहा जाता है इसको? फ्लो चार्ट कहा जाता है। computer प्रोग्राम में एक एरर क्या कहलाती है? कमेंट्स में बताइए जल्दी, सभी कमेंट्स में बताएंगे। computer प्रोग्राम में एक एरर क्या कहलाती है? कमेंट्स कर दी जल्दी से। computer प्रोग्राम में एक error, crash, power failure, bug, virus. Computer program में एक एरर क्या कहलाती है? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए फटाक से। तो हमने पढ़ा था बग कहते हैं, है ना, और बग को ठीक करना डीबग कहलाता है। वह कौन सी एरर है जिसकी पहचान प्रोग्राम के क्रियान्वयन यानी एग्जीक्यूशन के समय की जाती है? कौन सी एरर है जिसकी पहचान प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के समय की जाती है? Syntax error, run time error, logic error और सिमेंटिक एरर। कौन सी एरर है बताइएगा जल्दी से। तो रन टाइम एरर कहलाएगी, ठीक है। खालिस्तान ऐसे प्रतीक हैं जो किसी कैरेक्टर या कैरेक्टर्स के संयोजन का प्रतिनिधित्व करते हैं। देखिए खालिस्तान ऐसे प्रतीक हैं जो किसी कैरेक्टर या कैरेक्टर्स के संयोजन का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, इनमें से कौन सा होगा? प्लेइंग कार्ड, वाइल्ड कार्ड, तो वाइल्ड कार्ड होगा, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है।
अगला है खालिस्तान कमांड के क्रियान्वयन की प्रक्रिया है। खालिस्तान कमांड के किसकी क्रियान्वयन की प्रक्रिया है? फैचिंग, स्टोरिंग, एग्जीक्यूटिंग और डिकोडिंग। खालिस्तान कमांड क्रियान्वयन की प्रक्रिया है, क्या है इसकी प्रक्रिया बताइए। खालिस्तान कमांड के क्रियान्वयन की प्रक्रिया है तो क्या है? एग्जीक्यूशन। ठीक है, खालिस्तान कमांड के क्रियान्वयन की प्रक्रिया क्या है? एग्जीक्यूटिंग। ठीक है, आगे देखिएगा, खालिस्तान एक प्रकार का कंट्रोल स्ट्रक्चर है जो किसी प्रोग्राम में विशेष स्थिति को बार बार दोहराता है। एक प्रकार का क्या है? कंट्रोल स्ट्रक्चर जो किसी प्रोग्राम में विशेष स्थिति को क्या बार बार दोहराता है। Wild card, pseudo code, looping, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा? Looping. F D D F D का पूरा नाम क्या है? डी एफ डी का पूरा नाम बताइए, पूरा नाम आपको पता नहीं होगा, डेटा फ्लो डायग्राम। तो मैं फुल फॉर्म एक अलग से वीडियो बनाकर आपको सारे फुल फॉर्म लास्ट में बता दूंगा। ठीक है, चलिए अंत में इसका प्रश्न देखते हैं। किसी प्रोग्रामिंग भाषा में computer निर्देशों को लिखने की प्रक्रिया कहते हैं। किसी प्रोग्रामिंग भाषा में computer जो निर्देश है उसको लिखने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कोडिंग। कोडिंग ही कहते हैं, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाइए। चलिए यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे। वीडियो को लाइक शेयर करिए, जल्दी सभी वीडियो को लाइक करिए, जल्दी कर दीजिए, जल्दी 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 मैं देख रहा हूँ, लाइक करिए, लाइक करिए, शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। और बेल आइकन बहुत सारे विद्यार्थियों ने नोटिफिकेशन ऑन नहीं करा, उसको ऑन कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो क्लास आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और आप समय पर तैयार रहिएगा, मॉर्निंग ग्यारह बजे आपको वीडियो मिल जाती है। यदि आप टाइम पर नहीं देख पाते हैं तो किसी कारणवश तो आप बाद में भी रिकॉर्डेड वीडियो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ठीक है, तो रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, लेकिन कोशिश करिएगा लाइव देखें, ग्यारह बजे जुड़कर लाइव लाइव देखते हैं तो उसका एक अलग ही आनंद है। बाकी रिकॉर्डेड आप देख सकते हैं, आपको अपलोड रहेंगे। और तीन बजे मत भूलिएगा, रीजनिंग की क्लास भी आने वाली है, उसके लिए भी तैयार हो जाइएगा और रिवीजन करिएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक कोई समस्या है कमेंट्स में बता देना आपको कैसी लग रही है क्लास और आपकी तैयारी कैसी चल रही है, इसको भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा। Handwritten नोट्स उपलब्ध है, जिसको मैं हर वीडियो में जिक्र कर देता हूँ। जिसको भी चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करिए, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं। आपको पीडीएफ फॉर्म में सारे नोट्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।